मोदी ने जो हमारी महलाओं के साथ बुरा किया है, हमारे मजदूर के साथ बुरा किया है, हमारे किसान के साथ बुरा किया है, मैं उसका व्याक्यान कर रही हूँ तुम भीक फैको और उस टुकड़े पे वोट मांगो ये नहीं चाहिए हमें डिगनिटी ओफ लेबर चाहिए मोधी सरकार जो कहती है वो नहीं करती है और जो बताती नहीं है वो कर डालती है जौब दी नहीं जारी जौब देने का ड्रामा चलता है इस देश की सरकार ने जित मंदिर बनाना अलग चीज़ है मंदिर के नाम पे राजनिती करना अलग चीज़ है ये सरकार की सोच महिला के बारे में दक्यानूस है दान मंत्री ने हर चीज़ पे यूटर लिया 19 करोड के करीब भूखे थे 6 साल पहले आब वो 35 करोड हो गए है तो ये कोई अच्छे दिन नमस्कार मैं सिखा सिंग अभी दिल्ली के जंतर मंतर पे मौजूद हूं और मेरे साथ है एई टी यू सी की जो हेड है जेनरल सेक्रेटरी अमर्जीत को और हमारे साथ मौजूद है और ये आज यहां पे जो अल इंडिया संग का जो मोर्चा है आसा बहु आंगन बारी ये स सारे wσιmore यह लीड कर रही है तो आप देख सकते हैं यहां माहिलाएं नहीं टेज से कोने कोने से जो है यहां पतना उन यहां पर देखें यह महलाएं तीन सेक्शन को बिलॉंग करती है एक तो ओल इंडिया जो अंगनवाडी की स्कीम है आई सीडियास की उसमें है महलाएं दूसरी है जो आशा वर्कर्स का प्रजक्ट चलता ही देश में हेल्थ का उसकी महलाएं है उस यूनियन्स की और तीसरा है माध्यानिय भोजन का तीन अलग मंत्रालियों में पड़ता है और यह स्कीम के तहत कारिक्रम चल रहे हैं इनको वर्कर का दर्ज़ा नहीं है काम इन से पूरा लिया जाता है वर्कर स्टेटस नहीं है आंगनवाडी वर्कर्स ने लड़ लड़के अपना मांदे बढ़वाय बहुत सी सुहलते थोड़ी ली अभी भी उनकी पैंशनरी बैनिफिट्स की लड़ाई चलती है और भी सारा चलता है पक्के आई सीडियास के सेंटर मिले मुझे सब चलता है लेकिन जो हमारे आशा वर्कर्स हैं मिड़े मील वर्कर्स हैं आप इमेजिन नहीं करोगे कि अंदे भी नाम बात रहा हैं तो ये तीनों सेक्शन्स की माहिला हैं और तीनों ही हम समझते हैं कि देश के लिए बहुत महत्पून काम कर रहे हैं एक तो बच्चों के पैदा होने से पहले से मां का ख्याल रखना बच्चे की मां को जो जो इंजेक्टिव्स चाहिए इंटे सेक्शन्स हैं ये बच्चों और परिवार से डील करते हैं और जो MDM है वो इस बात को डील करता है कि स्कूल का ड्रॉप आउट रेट कम हो जाए बच्चे पाट्शला में रह सकें गरीब परिवार हैं तो खाने की मुश्किल है तो बच्चे को मध्याने भोजन मिलेगा तो पेरंट्स को तसली होगी कि कुछ पेट भर के आएगा कुछ पढ़ के आएगा तो एजुकेशन में और स्वास्ते के प्रशन पे और महिला के प्रशन के उपर ये तीनों बहुत स्ट्रॉंग स्कीम्स हैं सरकार इनको कमजोर कर रही है लड़ाई ये है कि बहुत बार इसका निजी करन कोशिच करने की कोशिच की गई जिसको हमने होने नहीं दिया हमने लड़ा दूसरी यूनेनों को लिया हमने जॉइंटली लड़ा लेकिन अब इसका पैसा घटाया जा रहा है सेंटर अपना हाथ पीछे खीच रहा है 90 इंटू 10 का रिश्यो था सेंटर और तो उन सारे इश्यो को लेके यहां पहुंची हैं कि एक तो हमें करमचारी का दर्जा दो पहली मांग तो यह कि रेगुलराइज करो एक पटिकुलर काडर तक सब रेगुलर एंप्लॉई हैं सब गवर्मेंट एंप्लॉई का पेमेंट ले रहा है और इनको शिक्षा विभा हमारी चाइल्ड एंड वुमेंड डिवेलपमेंट और हेल्थ मिनिस्ट्री तीन मिनिस्ट्रीज डील कर रही है इनमें से एक एक स्कीम को इनको केवल सरकारी करमचारी का दर्जा नहीं है तो यह सरकारी करमचारी बनाओ जब तक वो नहीं बना पा रहे हैं इनको वर्कर का स स्टेटर्स दो वरकर स्टेटर्स दोगे तो फर 21,000 नियुन तम वेतन के हमारी डिमैंड है इतना मालूम है कि देश के कोने-कोने से महिलाएं आई हैं सारी लेकिन सारे स्टेट्स में जो है अलग-अलग मान दे कभी कही किसी आसा वो को तीन अजार लग रहा है तो बिहार में है किसी को आदा ऐा आई सीडय स्कीम में वो तो सेंटर का कॉमन मान देप जाता है और जो स्टेट का शेर है वो हर स्टेट सरकार तय करती है उसके वज़े से अलग-ज़ग राजियों में अलग-प्राइजस सरकारों ने दिया हुआ है तो उसका डिफरेंस एस टेटरड रह किस स्टेट में उसको कितना वो कर पा रही है, उस पे निरबर है, और मिड़े मील में भी ऐसा है, स्टेट डिसाइड करती है, सेंटर ने सिर्फ हजार किया हुआ है, स्टेट उसको बढ़ा सकती है, लेकिन उसमें भी किसी स्टेट ने बढ़ा है, किसी ने नहीं बढ़ा है, तो वो जो डिफ्रेंशियल है ये तब खतम होगा अगर सरकार एक कॉमन अप्रोच बनाती है उनको गवर्मेंट का करमचारी का दर्जा देती है वर्कर स्टेटर है। और जो बताती नहीं है वो कर डालती है ये हमारा अनुभव है इस सरकार का 9 साल का नंबर वन नंबर टू माहिला के प्रती इनका आदर है तो ये जो स्कीम वर्कर्स हैं इसमें तो अल्मोस्ट 100% माहिला है पुरुष तो सिर्व माध्याने भोजन में कुछ रसोया हैं बाकी द कॉलेज में था उनकी राज्य सरकार की नौलेज में था सीबी आई के मना भी किया कोट ने मना किया और होम मनिस्टर की नौलेज में था तो भी बिल्कीज बानों के अपरादियों को रमिशन दिया गया मैं कैसे मान लूँ ये माहिलाओं के लिए हैं और जहां जहां माहिला क्या बोलते हैं आठ मार्च का दिन आया क्या बोल रहे थे इनके नेता कुछ वो कह रहे थे कि महलाओं को जो है ना संभाल के रखने की जूरता है इनको अजादी नहीं देनी चाहिए अजादी देंगे तो बिगड जाएंगे तो जो यह मान रहा है कि घर की चारदिवारी में बंद रहनी चाहिए वो इन महलाओं के लिए क्या करेंगे तो मिस्टर नरेंदर मोधी को समझ में आना चाहिए जिनको लेकर के वो राज कर रहे हैं ना वो पूरे के पूरे महला के बारे में दलितों के बारे में आम गरीब गुर्बा के बारे में उनकी सोच बहुत ही दूसरा उन्होंने चाय बना के संगर से वो परधान मंत्री बन रही है। वो कैसे गरीबों के लिए ऐसा सो साथ है। 1973 में बना, 1973 में वो स्टेशन बना, प्लैटफर्म बना, उसके बाद गाड़ी रुकनी शुरू हुई। तब नरेंदर मोदी की उमर क्या थी, 24 बरस। नरेंदर मोदी क्या दावा करते हैं, मैं 7-8 साल की उमर में वादनागर के रेलवे प्लैटफर्म पे चाय बेशता था। तो ये मैं क्या कहूं, कौन सी कहानी गड़ी उन्हें, मैं नहीं मानती वो चाय बेशते थे, नहीं बेशते थे, वो RSS के स्वैम से वी थे, ये मैं जानती हूं, और वो खुद भी मानते हैं, वो निकर पहन के शाखाओं में जाते भी रहे हैं, आप उन्होंने पेंट बना ये RSS ने, लेकिन परधान मंत्री चौभी साल की उम्र में जो है, वो वादनगर स्टेशन बनता है, जिसका दावा ठोकते हैं, दूसरी बात, परधान मंत्री ने स्वते कहा, कि मैं सत्रा साल की उमर में घर छोड़के चला गया था, और परधान मंत्री इस ओन रिकॉर्ड वीडियू, सैंग इस तिंग, नमबर टू, नमबर त्री, प्रधान मंत्री ने हर चीज़ पर यू तर लिया, उन्होंने गाले दिया कि GST नहीं होना चाहिए, जिस त लगाये, उन्होंने गाले दिया, नोट बंदी नहीं होना चाहिए, जब वो C.M थे, जो जो वो बोलते कि हूँ सरकार का अंकड़ा है क्राइम ब्यूरो का अंकड़ा है कि लास्ट यर आतम हत्या करने वालों में 25 फीसदी दिहाडी मजदूर था तो यह अच्छे दीन है प्रधान मंत्री के राद में प्रधान मंत्री की सरकार ने एक एफिडेविट दिया सुप्रीम कोट में उस में सविकार किया कि 5 साल से नीचे के बच्चे जो मर रहे हैं हिंदोस्तान में उनमें सबसे बड़ा कारण 66 परसें रीजन जो है वो कुपोशन है तो बच्चे कुपोशन से मर रहे हैं 19 करोड के करीब भूखे थे 6 साल पहले अब वो 35 करोड हो गए हैं तो यह कोई अच्छ हमारी स्मिर्ति रहानी जी जो है वो महिलाओं और बच्चों की जो है मिनिस्टर है और वो हमेशा कहती है कि महिलाओं और बच्चों के लिए वो अच्छा का अच्छा काम कर रही है अच्छे अच्छे काम करें और मोदी जी भी बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ का नारा ल सबस् необходимо जैदां देखो नारे लगाना इस बात की गび liberté नहीं है कि वह नारों लगव रहें यह सरकारी नारों की क्यूं नहीं लगाएंगे वो वह नारों पर ही जिंदा है और अपने दिये हुए नारे को जुमला बोल देते हैं जैसे खुद अंच साजी ने बिहार में जाकर के कहा था जब से जब उनसे का 15 लाक रुपए हमारे कहा है हारे को आपने देने थे तो वो कहा है तो अमिर्शा ने बुड़े अराम से बोल दिया अरे वो तो चुनावी जुमला था उसकी क्या बात करते हो तो जो नारे लगा के बाद में उनको जुमला बोल देती है तो वो नारों पे ही सरकार जिन्दा है तो नारे क्यों नहीं देगी नारे तो सुन्दर सुन्दर गड़े जा सकते हैं मैं प्रैक्टिस की बात कर रहे हूं प्रैक्टिस के अंदर बच्चियों का भला नहीं हो रहा है शिक्षा महेंगी हो रही है शिक्षा का वेव रोजगार चीने तो इसको रोजगार देना कहेंगे क्या अनम्प्लाइमेंट बड़ी है फिक्स्टर में एंप्लाइमेंट आई है 56 लाग के आसपास सेंटर और स्टेट की सीटे खाली पड़ी है सरकार भर नी रही है हर जो तीन रिटायर हो रही है उन पे दो सीट भरी नहीं हार महीने में कहीं न कहीं किसी स्टेट में हजारों नौजवान सडकों पे है कि हमारा एक्जैम लिया हमारा रिजल्ट निकाला हमको अपन्मेंट लेटर भी पकड़ाया पर हमको जॉब नहीं दिया ये तमाशा लगातार चल रहा है जॉब दी नहीं जारी जॉब देने का है इनके रहत बिल्कुल घुश है उंसे जो मोदी जी गुल्कुल मानती हूं लेकिन जनता खुशी से वोट दे रही है मैं नहीं मानते हूं सिच्वेशन यह है कि वह अपोजिशन डिवाइड है और यह अपने नारों पे अपने पैसे पे अपनी डिवाइड रूल की नीती पे लोगों में जो नफरत फैलाते हैं उनको प्रश्रह दे के यह जो रिलीजिन की पालिटिक्स है य जिसको यह खड़ा करते हैं उन सारी चीजों का तढका लगता है tapped मंदी भी तो चाहिए लोगों को राम उंढ़ी चाहिए चाहिए हिंदु राश्च चाहिए और उसके बाद आप लोगई बोलते हैं मैं कहती हूं इस देश में कभी किसी ने कहा राम मंदर नियों निज A.D जारो मंदिर हैं, हजारो मस्जिदे हैं, हजारो गुर्दवारे हैं, हजारो चर्च हैं, इस देश में धर्मिक स्थानों की कमी नहीं है, मंदिर बनाना अलग चीज़ है, मंदिर के नाम पे राजनिती करना अलग चीज़ है, मंदिर बनाना अलग चीज़ है, मंदिर के नाम प और वहाँ 14-15 परसन मुसलिम हो और फिर ये इतना बड़ा मज़ा किया जाए हिंदूों को मुसलमानों से खत्रा है लव जिहाद होता है लव जिहाद तो हर जगा होता है जिहाद लव जिहाद नाम का कोई शब्द नहीं है इन्होंने हिंदू-Muslim डिवाइट के लिए किया हमारे देश में Special Marriage Act create किया गया 1957 में किसलिए अलग अलग धरम के अलग अलग जात के अलग अलग देशों की citizenship लिए हुए लोग अपने अपने धरम, अपने अपनी सोच, सांस्कृति को जिन्दा रखते हुए शादी कर सकते हुए तो special marriage act है, तो अगर वो love कर रहे थे, शादी करना चाहते थे, वो कर रहे थे यह देश में इतने बरसुसी चला रहा, आप इनको क्या तक्लिफ हो गई महिलाओं के लिए तो आप बोली रही है, साथ-साथ मोधी के परती अपनी भरास निकाल रही है, मैं मोधी के परती बरास नहीं निकाल रही हूँ, मोधी ने जो हमारी महिलाओं के साथ बुरा किया है, हमारे मजदूर के साथ बुरा किया है, हमारे किसान के साथ बुरा किया है मैं उसका व्याक्यान कर रही हूँ, क्योंकि ये क्या करने आई है, मोधी सरकार से मांग करने आई है, तो मोधी सरकार का चेहरा क्या है, वो मैं क्यों नहीं बताऊंगी नारा 370 हटा दिया, ऐसा ऐसा काम किया है, जो पिछली किसी परधान मंतरी ने नहीं किया, विसु पटल पे नाम रोसन कर रहे हैं, हिंदू रास्ट्र बना रहे हैं, और क्या चाहिए? देखे हिंदोस्तान की हजारों बर्सों की जो सभेता है न, वो हिंदू राज के लिए नहीं है, वो सांजी सांस्कृति के लिए है, दुनिया में जितने धर्मे हिंदोस्तान में हैं, और दुनिया में सबसे ज़्यादा भाशाईं यहां हैं, सबसे ज़्यादा फेस्टिव इसी विभीनता को बचाने में हैं उनका हिंदू राज का नारा देश को बाटने का नारा हमें हिंदू राज नहीं चाहिए हमें और पकिस्तान नहीं चाहिए हमें खलिस्तान नहीं चाहिए हमें हिंदूस्तान चाहिए लेकिन एक दिरेन सास्त्री है बाबा है चमतकारी बाब कर उन्होंने बंचफ थॉट लिखी थी उसी में ही उन्होंने लिखा था उस बंचफ थॉट में उन्होंने लिखा था कि इस देश में रहना है तो जिसको हम धरम define करते हैं उसे हिसाब से रहना होगा that means second grade citizen की तरह रहो अपना तुम्हारा कुछ नहीं है तो ये किसी पुरुष को किसी इस्त्री को मारने जैसा है कि तुम कहो तुम्हारी कोई पहचान नहीं है पहचान वो ही होगी जो मैं बताऊंगा ये human rights के भी खिलाफ है ये Indian Constitution के खिलाफ भी है और ये एक आम जो सोच होती है उसके खिलाफ है तो इनकी जो हरकते हैं वो देश के Constitution के खिलाफ है तो अप असम के मुखमंतरी से एग्री नहीं करती हैं असम मंत्री ने कहा है कि महिलाओं को इस उम्र में साधी करनी चाहिए, महिलाओं को इस उम्र में बच्चे पैदे करना चाहिए, तो क्या गलत कर दिया हूँ? मैंने आप से पहले ही कहा, इनकी महलाओं के बारे में सोच बहुत दक्यानूस है, वो महला को वस्तु समझते हैं, इस्तेमाल की, वो डिसाइड करेंगे, वो कब उठेगी, कब बैटेगी, कब घर में रहेगी, कब बाहर रहेगी, कब बच्चे पैदा करेगी, कितने करेगी, क फिर वो बताए, युदिश्टर जैसा चाहिए, कि अरजून जैसा चाहिए, कि करण जैसा चाहिए, तो वो मंतरों से तैय हो जाएगा, फिर वो जैसा बेटा चाह रही है, वैसा मिल जाएगा, इससे बड़ी गैर विग्यानिक बात हो सकती, तो इन धक्यानूसी लोगों की क्या बात करें इसलिए आप कहा रहे हो ना बड़ास निकाल रहे हो यह जो हमारी महिलाएं आ रही है अपने घर परिवार को पालती है थोड़े से मांदे से पाल रही है अपने बच्चे को पढ़ा रही है प्रधानमंतरी क्या चाहते हैं यह भूकों मरें और उनके अनाज की वो एक धाली उनके चेहरे के साथ बस उसको लेके सिर पेट भरके सो जाएं जानवरों। 80 करोड जनता को रोब खाना दे रही है, 80 करोड को अनाज दे रही है। तो प्रधान मंत्री को मनना चाहिए कि देश की हालत बहुत बुरी है। लोग डिगनिटी से जीना चाहेंगे, काम मिले और अनाज खरीद के भी खाना चाहेंगे। तुमारे आगे भीक मांगके और तुम भीक फैको और उस टुकड़े पे वोट मांगो, ये नहीं चाहिए, हमें डिगनिटी ऑफ लेबर चाहिए। तो आपको क्या लग रहा है कि 2024 में आप लोग आप जिस परकार से बोल रही है, तो आपको क्या लग रहा है, 2024 में वोट की चोट देंगी। देखिए, हमारा काम है अपनी ट्रेड यूनियन अंदोलन को आगे बढ़ाना, अपनी मांगे रखना, सरकार हमारे प्रती निष्ठूर है ये बताना, सरकार की पालिसिया गलत है ये बताना, और आम जनता को कहना, डिसाइड करो, ये तुमारे खिलाफ है, तुमें इसको द ये नारा तों जड़कों पर देते हैं, लेकिन आप कह रहे हैं, निकम्मी है, और दूसरी और ग्री मंत्री कह रहे हैं कि बीजेपी को कोई हटा नहीं सकता, जब तक मोदी जी है तब तक प्रधान मंत्री रहे हैं, ये फासिवादी सोच है, और मैं हैरान नहीं हूँ, ये फासिवादी नाजिवादी सोच है, कि हमें कोई नहीं हटा सकता, इसका मतलब जनवाद में यकीन नहीं, इलेक्शन में यकीन नहीं, जनता के प्यार पे यकीन नहीं है, अगर जनता पे यकीन हो, ये संटेंस नहीं होगा, आप ये कहेंगे कि जनता डिसाइड करेगी, कि अ पर इतनी स्विफ्टनेस इतनी स्विफटनेस दिखाना कि उसकी सदसेता लेना और फिर रोडे अटकाना कि वो अपील ना कर पाए कोशिश करना कि एक पर्टिकुलर पीरिड ओवर हो जाए ताकि उसको 8 साल से बाहर करें तो ये कह रहे हैं कि हमें जनता जिताएगी तो फिर डर क्यों रहे हैं गांदी से ये अपने अप में बताता है कि ये जोरा जबर्दस्ति से सरकार में रहना चाहते हैं सारी अपोजीशन को E.D. का C.B.I. का N.I.A. का U.A.P.A. का दर दिखाके उनको बंद करना चाहते हैं राहूल गांदी ने भी तो सरकार की पॉलिसी से विभिन मेरी राहे तो मैं रखो अगर मेरे को सरकार से कुछ कश्ट है तो मैं उसके खिलाब बोल सको सरकार से मांग रख सको उसके खिलाब बुकरताल कर सको उसके खिलाब मैं परलिमेंट प्रापी जेल में चली जाएंगी मैं तो त्यार रहती हूं हमेशा, मुझे क्या परवा है, मैं सीधा बोलती हूं, प्रदान मंत्री नेरेंदर मोधी जी, आप अडानी को क्यों बचा रहे हो, अगर कोई चोरी चकारी का मामला नहीं है, आपका कोई लेंडेन उससे नहीं है, हमारे पब्लिक सेक्टर से उसको इ बचा रहे हैं, तो वो भी चोरी होती है, उसके सपोर्ट में बहुत लोग आएं और बोला है कि अडानी को हिंडनबर्ग जो है, बदनाम करने की कोशिज करा है, क्योंकि भारत भी इस्पटल पे नाम रौसन कर रहे है, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट बहुत देशों के बारे में आई, किसी देश की लोगों ने नहीं कहा कि उनके खिलाफ साजिश हो रही है, किसी सरकार ने नहीं कहा उनके खिलाफ साजिश हो रही है, पूरी दुनिया में हिंडनबर्ग सेवरल देशों के पुंजी पतियों पे रिपोर्ट निकालती है, अभी किसी और के बारे में पिर आने वाली है तो हिंदुस्तान की सरकार को ही क्यों डर लगा कि इसदेश की सरकार ने किया इस देश की सरकार ने जितना घटिया काम किया कोविद के टाइम पे चार घंटे के नोटिस पे लोकडोन लगाया और उसके बाद जो मजदूरों के साथ ट्रीट किया इससे बत्तर कोई हालत नहीं हो सकती अपनी पीट थपत पाने से कोई अच्छा नहीं हो जाता मोदी जी आपको सलाम अपनी पीट थपत पाना हम जानते हैं कि देश की जंता बहुत कष्ट में है तैयार हो जाई है इससे पहले भी जो है आसा बहु की बहुत बार मोड़शा निकल चुकिये जितना मुझे मालूम है लेकिन आपको क्या लगता है इस बार मोदी जी सुनेंगे आप लोग बहुत भारी तादात में यहां पे मौझूद है और आप उखार फेकने की बात कह रही है देखे उनकी जो सेल होता है खबरें मुखवरी का सेल होता है वो यहां से रिपोर्टें भेजेगा तो उनकी मतलब है कि उन्होंने संग्यान इसका लेना है यह नहीं यह उनकी मर्जी है हमारा काम था हमारे लोगों का आना और कहना हमारा यह कश्ट है दूर करो नहीं दूर करोगे तो तुम्हें हटा दिया जाएगा बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ मैम थी और इन्होंने अमर्जीत कोर आपने देखा और यहां पे भारी तादाद में महिलाएं मौजूद है अमर्जीत कोर का साब कहना है कि अगर सरकार ने हमारी मांग पूरी नहीं की तो हम सब तनिक भी देरी नहीं करेंगे 2024 में उनको उखार के फेक देने में तो आप लोगों क्या लगता है कि सरकार 2024 में किसकी सरकार बनेगी और अमर्जीत कौर से आप कितने जो है एगरी करते हैं कितना आप इतफाक रखते हैं कितना आप उनसे सहमत है